Welcome everyone. तो अब हम डिस्कस करेंगे tulipseriesbook class 5th english की पोम, और हमारी पोम का नाम है this land of ours. देखिए इसका क्या मतलब होता है। दिस यानी कि ये, लैंड से मतलब है मुल्क, वतन, ठीक है। आर्स यानी कि हमारा, ये वतन हमारा, ठीक है। ये जो पोम है ना, इसको पहले कश्मीरी में लिखा गया था गुलाम अहमद महजूर ने, और इसी पोम को ट्रांसलेट किया है english में प्रोफेसर गुलाम रसूल मलिक ने, ठीक है। और इसका जो कश्मीरी में टाइटल है सोन वतन, ठीक है। तो ये इस तरह से है। करते हैं। The bulbul creeps to the blossoms, a flower garden is this land of ours. This land of ours is a flower garden, a flower garden is this land of ours. अब चलिए इसकी मीनिंग समझते हैं। The bulbul creeps to the blossoms यानी कि बुलबुल कहता है फूलों से, ठीक है। देखिए बुलबुल एक परिंदा है, ओके। और क्रिप का मतलब होता है यानी कि जब परिंदे आवाज़ निकालते हैं ना, उसको बोलते हैं क्रिप, ठीक है। तो बुलबुल क्रिप्स यानी कि बुलबुल कहता है टू द ब्लाजम्स। ब्लाजम होते हैं छोटे छोटे फूल जो दरख्तों के ऊपर होते हैं, जो पौधों के साथ होते हैं ना छोटे छोटे फूल, उनको बोलते हैं ब्लाजम्स, ठीक है। तो बुलबुल इन छोटे छोटे फूलों से कहता है, और इसी को कश्मीरी में कहते हैं ना बुलबुल वनांच पोशन, ठीक है। तो बुलबुल कहता है उन फूलों से, a flower garden is this land of ours, यानी कि एक फूलों का बाग है ये जो हमारा वतन है, ये जो हमारा देश है, ये जो हमारा मुल्क है ना कश्मीर, ये फूलों का बाग है। A flower garden is this land of ours, ठीक है। This land of ours is a flower garden, यानी कि हमारा ये जो वतन है ये फूलों का बाग है, ठीक है। A flower garden is this land of ours, यानी कि एक फूलों का बाग है ये जो हमारा वतन है, ठीक है। Sunny summits girdle it around, fair walls of shining marble, in the midst is this gem so green, a flower garden is this land of ours. अब चलिए इसका मीनिंग समझते हैं। Sunny summits girdle it around यानी कि चमकती हुई चोटियाँ हमारे वतन को आसपास से घेरी हुई है, ठीक है। सनी समिट्स, देखिए समिट का मतलब होता है चोटी, और यहाँ पे कौन सी चोटियाँ हैं? जो हमारे कश्मीर में पहाड़ है ना, उनकी चोटियों के बारे में बात हो रही है, ठीक है। हमारे कश्मीर में बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, तो उनकी जो चोटियाँ हैं ना वो चमकती हैं, सनी समिट्स, यानी कि वो चमकती हैं, उन पे धूप लग रही है। और वो क्यों चमकती है? क्योंकि वहाँ पे बर्फ़ होती है, वहाँ पे आइस होती है, ठीक है, तो चमकती है। और हमारे कश्मीर के आसपास ये चोटियाँ हैं ना, तो ग्रिडल इट अराउंड, यानी कि हमारे कश्मीर के आसपास ये चोटियाँ हैं। ग्रिडल का मतलब होता है किसी चीज़ को घेर लेना, आसपास से घेर लेना, ठीक है। और अराउंड का मतलब होता है आसपास, यानी कि ये जो चमकती हुई चोटियाँ हैं ना पहाड़ों की, ये हमारे कश्मीर के आसपास हैं, है ना। हमारा कश्मीर जो है वो वादी है, ठीक है, और वादी के आसपास में पहाड़ होते हैं और बीच में नदियाँ होती हैं। तो यहाँ पे आसपास में पहाड़ हैं और उनकी चोटियाँ बहुत ज़्यादा चमकती हैं, ठीक है। Fair walls of shining marble, और इसके अलावा खूबसूरत दीवारें चमकते हुए मार्बल की, ठीक है। फेयर से मतलब होता है खूबसूरत और वाल से मतलब दीवार, ठीक है। और शाइनिंग का मतलब होता है चमकना और मार्बल से मतलब संगे मरमर, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आसपास में जो दीवारें हैं ना वो क्या हैं, चमकते हुए संगे मरमर की दीवारें हैं। यानी कि यहाँ पे आसपास जो पहाड़ हैं, मैंने अभी आपसे कहा वो चमक रहे हैं, वहाँ पे बर्फ़ है, वहाँ पे आइस है, तो उन्हीं के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। खूबसूरत दीवारें चमकते हुए संगे मरमर की, ठीक है, इसका ये मीनिंग है। In the midst is this gem so green, और इसके अंदर यानी कि हमारे वतन के अंदर हीरे हैं, जवाहरात हैं, लाल है, ठीक है। जेम से मतलब होता है हीरा, जौहर, ठीक है। सो ग्रीन, और वो क्या है, सो ग्रीन, यानी कि बहुत सब्ज़ है। हमारे कश्मीर के अंदर जो हीरा है ना वो बहुत सब्ज़ है, बहुत ग्रीन है, ठीक है। तो इन द मिडिस्ट यानी कि इसके बीच में, मिडिस्ट से मतलब बीच में, इज़ दिस जिम, यहाँ पे हीरा है, यहाँ पे जौहर है, सो ग्रीन, जो कि बहुत सब्ज़ है, बहुत हरा भरा है, बहुत ग्रीन है। तो देखिए जो हमारे कश्मीर के बीच में जो हीरा है वो बहुत ग्रीन है। इससे क्या मतलब है, यानी कि यहाँ पे जो बागात है, यहाँ पे जो फूल है, यहाँ पे जो खूबसूरती है उसको बोला गया है ये एक हीरे की तरह चमकती है, है ना। ये चीज़ें आपने याद रखनी है, ठीक है। In the vales of mountain range spring has chosen a seat to rest. Tulips bloom in the gardens like Shalimar. A flower garden is this land of ours.
अब चलिए इसका मीनिंग समझते हैं। In the vales of mountain range, यानी कि इन पहाड़ों के सिलसिले में जो वादियाँ हैं, ठीक है। वेल से मतलब होता है वादी, और मैंने आपसे कहा वादी हम उस जगह को बोलते हैं जिसके आसपास में पहाड़ होते हैं और बीच में दरिया, ऐसी जगह को वादी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे शायर कहते हैं in the vales of mountain range, यानी कि ये जो वादियाँ हैं जिनके आसपास में पहाड़ों का सिलसिला है। माउंटेन रेंज का मतलब होता है पहाड़ों का सिलसिला, है ना। हमारे कश्मीर के आसपास पहाड़ों का सिलसिला है, तो उसी के बारे में बात हो रही है। ये जो वादियाँ हैं जिनके आसपास में पहाड़ों का सिलसिला है, Spring has chosen a seat to rest, यानी कि यहाँ पे अब स्प्रिंग का मौसम आएगा, यानी कि स्प्रिंग का जो मौसम है ना वो यहीं पे आता है और उसको यही सीट मिलती है आने के लिए, क्योंकि जो हमारा कश्मीर है ना वो सब्ज़ है, वो हरा भरा है, यहाँ पे पौधे हैं, यहाँ पे दरख्त हैं, यहाँ पे ताज़गी है। तो स्प्रिंग कहाँ पे अच्छा लगता है? यहीं पे। और आप जानते हैं स्प्रिंग क्या होता है? स्प्रिंग वो मौसम है जो विंटर के बाद आता है, जिसमें फूल खिलते हैं, जिसमें दरख्तों के पत्ते निकलते हैं ना, उसी मौसम को बोलते हैं स्प्रिंग, ठीक है। तो स्प्रिंग का मौसम आता है हमारे कश्मीर में और ये यहीं पे जचता है, क्योंकि यहाँ पे फूल हैं, यहाँ पे दरख्त हैं, यहाँ पे ताज़गी है, आ, यहाँ पे सब कुछ हरा भरा है, तो स्प्रिंग भी यहीं पे अच्छा लगता है, ठीक है। Tulips bloom in the gardens like Shalimar, और जो टूलिप्स फ्लावर है ना, ठीक है, वो ब्लूम करते हैं। ब्लूम का मतलब होता है खिलना, निखरना। फूल कहाँ पे निखलते हैं? फूल निखरते हैं बागों में, जैसे कि शालीमार बाग है और दूसरे यहाँ पे बाग है, टूलिप गार्डन है, वहाँ पे टूलिप्स के फूल निखरते हैं। A flower garden is this land of ours, और ये फूलों का बाग है जो ये हमारा वतन है, जिसे कश्मीरी में लिखा है गुलशन वतन छ सोने, सोने वतन छ गुलशन, ठीक है। Springs, rivers and streams, rivulets, roaring waterfalls are thrilled with the joy of spring. A flower garden is this land of ours. तो चलिए अब हम इसका मीनिंग समझते हैं। Springs, rivers and streams. Spring से मतलब होता है चश्मे, यानी कि जहाँ से पानी निकलता है ना, जिसे हम कश्मीरी में नाग कहते हैं, ठीक है, नाग, ओके, इसे हम इंग्लिश में स्प्रिंग कहते हैं, यानी कि चश्मे, रिवर्स यानी कि दरिया, स्ट्रीम्स यानी कि नाले जहाँ से पानी बहता है, ठीक है। रिवुलेट्स एंड रोरिंग वाटरफॉल्स, रिवलेट से मतलब होता है छोटे छोटे दरिया, छोटी छोटी नदियाँ, ठीक है। एंड रोरिंग वाटरफॉल्स, देखिए वाटरफॉल बोलते हैं आबशार को, जहाँ से पानी गिरता है ना, तो उसकी जो आवाज़ आती है उसे बोलते हैं रोरिंग। रोरिंग का मतलब होता है बहुत तेज़ आवाज़, यानी कि जब पानी गिरता है कहाँ से, वाटरफॉल से, ठीक है। पानी के झरने होते हैं ना, जहाँ से पानी गिरता है तो उसकी आवाज़ आती है ना, उसको बोलते हैं रोरिंग, यानी कि बहुत तेज़ जो आवाज़ आती है किसकी, रिवर्स की, स्ट्रीम्स की, रिवलेट्स की और वाटरफॉल्स की। Are thrilled with the joy of spring, यानी कि ये सारी चीज़ें बहुत जोश में हैं क्योंकि स्प्रिंग का सीज़न आ चुका है, ठीक है। आर थ्रिल्ड, थ्रिल्ड का मतलब होता है बहुत जोश में आना, बहुत खुश होना। With the joy of spring यानी कि स्प्रिंग की खुशी के साथ। जॉय का मतलब होता है खुशी, ठीक है, यानी कि ये सारी चीज़ें जोश में है, ठीक है। देखिए स्प्रिंग में भी पानी है, रिवर्स में भी पानी है, स्ट्रीम्स में भी पानी है, रिवलेट्स में भी पानी है, और जो पानी के झरने हैं वो भी बहुत तेज़ चल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जोश में हैं क्योंकि स्प्रिंग का सीज़न है, ठीक है। A flower garden is this land of ours, यानी कि एक फूलों का बाग है ये जो हमारी सरजमीन है, ठीक है। Around roses the bulbul turns in love and the bumblebee seeks the narcissus. Kashmiris feel drunk in excitement. A flower garden is this land of ours. तो चलिए इसका मीनिंग समझते हैं। Around roses the bulbul turns in love, यानी कि ये जो बुलबुल है ना, अब ये मुड़ता है गुलाब के फूलों की ओर, ठीक है। अराउंड रोजेस यानी कि रोजेस के आसपास, अराउंड से मतलब होता है आसपास और रोज से मतलब गुलाब का फूल। The bulbul turns in love यानी कि बुलबुल गुलाब के फूल की ओर मुड़ता है बहुत ही मोहब्बत से, ठीक है। टर्न का मतलब होता है मुड़ना, इन लव यानी कि मोहब्बत से। And the bumblebee seeks the narcissus, और जो बम्बलीबी है ना, बम्बलीबी होती है शहद की बड़ी मक्खी, ठीक है। वो क्या करती है, वो नरगिस के फूल को ढूंढती है। सीक का मतलब होता है ढूंढना, तलाश करना, और नार्सिसस यानी कि नरगिस का फूल। Kashmiris feel drunk in excitement, और जो कश्मीरी लोग हैं ना वो बहुत ज़्यादा खुश हैं, उसी को बोलते हैं ड्रंक इन एक्साइटमेंट। एक्साइटमेंट का मतलब होता है खुशी, यानी कि कश्मीरी लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं। फील यानी कि महसूस करते हैं, कश्मीरी लोग बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं। A flower garden is this land of ours, यानी कि ये जो हमारी ज़मीन है, ये जो हमारा वतन है, वो फूलों का बाग है, ठीक है।
Mahjoor, this homeland of ours is a charming garden indeed. Let us shower our love on it. A flower garden is this land of ours. देखिए महजूर अब ये शायर जो है ना अपना खुद से कहते हैं this home land of ours, यानी कि हमारा ये वतन, होम लैंड से मतलब होता है वतन, ठीक है। ये जो हमारा वतन है इज़ अ चार्मिंग गार्डन, एक बहुत ही खिलता हुआ बहुत ही खूबसूरत बाग है, इंडीड यानी कि बेशक, ठीक है। तो चार्मिंग का मतलब होता है बहुत ही खूबसूरत और इंडीड का मतलब होता है बेशक, यानी कि हमारा ये जो वतन है ना ये बहुत ही खूबसूरत एक बाग की तरह है। Let's shower our love on it, चलिए हम भी अपना प्यार अपना सब कुछ इस पे निछावर करते हैं, इसके ऊपर छिड़कते हैं, यानी कि हम भी अपने वतन के लिए जान दें, हम भी अपने वतन के लिए प्यार दिखाएं। इसको बोलते हैं लेट्स शॉवर, यानी कि चलिए हम भी दिखाते हैं अपना प्यार अपने वतन के लिए। A flower garden is this land of ours, यानी कि हमारा ये जो वतन है ना ये फूलों का बाग है, ठीक है। तो अगली वीडियो में हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स लेकर आएंगे। तो आज जो है class 5th की english कंप्लीट हो जाएगी। अगर आपने कुछ पूछना है या कुछ आपको ज़रूरत हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम आपको वहाँ पे आंसर कर देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।